लोग नहीं जुड़ रहे, दुकान में फुटफॉल नहीं आ रहा, तो क्या करना चाहिए? वास्तु में इसके उपाय तो हैं, समझने की कोशिश कीजिए। एक जोन आता है, वो है ईस्टर्न पार्ट का जोन, जिसे हम सोशल एसोसिएशन का जोन भी कहते हैं। उसी जोन में एक देवता आता है जिसे हम आर्यमा कहते हैं। आर्यमा अगर हम देखें तो Uttara Phalguni नक्षत्र का स्वामी है। Uttara Phalguni नक्षत्र को अगर मैं देखूं तो ये 26 डिग्री 30 मिनट के आसपास Leo राशि में आता है और लगभग 10 डिग्री वर्गो राशि में आता है, तो माने साढ़े तेरह डिग्री का होगा। तो कुछ पार्ट इसका Leo राशि में आता है और कुछ पार्ट इसका वर्गो राशि में आता है। राशियां तो अब आपको पता चली गई होगी। Leo राशि क्या हुई? अथॉरिटी की राशि, गवर्नमेंट से रिलेटेड राशि। और वर्गो राशि क्या हुई? साफ सफाई की राशि, इंटेलिजेंट पीपल लोग की राशि, ऑर्गेनाइज करने की राशि। मैंने कई बार देखा है जो नक्षत्र दो राशियों में आ रहा है वो नक्षत्र जो है वो बीच में या तो इन चार एनर्जीज में आ जाता है, आर्यमा, बुधर, विवासवान, मित्र, या फिर आठ एनर्जी जो और बीच की है उसमें आ जाता है, इंद्र, रुद्र, सविता, आपाहा, और इनके सहायक चार एनर्जीज और हैं, तो उसमें से किसी में आ जाता है। मैं जो आज समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि जब भी ये आर्यमा का पद दूषित होगा, स्टोर रूम बना रखे होंगे, लाल कलर की कोई टाइल लगा रखे होंगे, या माने येलो कलर की कोई टाइल लगा रखे होंगे, या वॉशरूम बना रखे होंगे, कटा होगा या एरिया कम होगा, तो एक फुटफॉल जिसे हम कहते हैं, एक मिलान हम जिसे कहते हैं, जिसे हम मिलाफत कहते हैं कि दो लोग एक दूसरे से मिलने आते हैं, उस तरीके की चीज़ों का जिंदगी में या तो खुद से मोह बंद हो जाता है, मिलना जुलना खुद ही इच्छा खत्म हो जाती है, या लोग वैसा नहीं सोचते कि आप अपने से हो। अगर हम वर्गो राशि के ट्रेड्स को देखें कि वर्गो राशि, अगर मैंने कहा साफ सफाई की राशि है, तो इसके कार्य क्या होने चाहिए? तो ये इंटेलिजेंट लोग हैं, बुध इसका स्वामी है, तो इंटेलिजेंट लोग हैं। तो अगर हम उसी को रिलेट करते हुए अगर हम Leo राशि भी देखें तो Leo राशि गवर्नमेंट की राशि है, अथॉरिटी की राशि है, और एक ऐसी राशि है जो रूल्स बनाती है। अगर हम दोनों के मिक्सचर को देखें तो एक गवर्नमेंट अथॉरिटी के इंसान को एक पढ़े लिखे इंसान के साथ सहायता या कोलाबरेट करना चाहिए। ये वो नक्षत्र है जो दोनों राशियों को जोड़ता है।
तेरह डिग्री पच्चीस मिनट का जो ये चरण होता है, इसमें दोनों को जोड़ता है। इसके अलावा ये चार पद, अगर हम Uttara Phalguni नक्षत्र की बात कर रहे हैं तो इसके चार पद हैं। एक सेजिटेरियस से स्टार्ट होते हुए आपके बारहवीं राशि तक जाते हैं। तो नौ, दस, ग्यारह और बारह, ये चारों राशियों में इसका प्रभाव है चार पद के हिसाब से। और इसके नौ सब लॉर्ड्स भी होते हैं। हर नक्षत्र के नौ सब लॉर्ड सब लॉर्ड होंगे, चार चरण होंगे। मैं जो समझाने की कोशिश कर रहा हूं, अगर ये पद आप सही कर लेते हो अपने घर का, अगर आप साफ सफाई रखते हो, सफेद कलर की टाइल यहाँ बहुत अच्छी चल जाती है, नीला कलर का कोई मैट बिछाना चाहते हो तो नीला कलर का मैट बिछा लीजिए, तो आपका घर में लोगों का आना जाना, ऑफिस में आना जाना, लोगों से जुड़ाव, लोगों से मुलाकात करना, मिलना जुलना, ये प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। और ये जो प्रोसेस है, इसका जो आपको फाइनल आउटकम भी मिलेगा, हम अगर प्रोफेशनली बात करें कि इसका फाइनल आउटकम क्या होगा, या माने Uttara Phalguni नक्षत्र अगर आपके फर्स्ट हाउस में आ रहा होगा या सेकेंड हाउस में आ रहा होगा, तो आप कार्य भी कुछ ना कुछ कर रहे होगे। अगर फर्स्ट हाउस में आ रहा होगा तो कहीं ना कहीं इंटेलिजेंस का आप काम कर रहे होगे, इंटेलिजेंटली लोगों के साथ डील कर रहे होगे, मिल रहे होगे, सलाह दे रहे होगे, हो सकता है टीचर भी हो, हो सकता है ऐसा। इसके अलावा आपके पास कोई काउंसलिंग के लिए भी आता हो अगर ये फर्स्ट हाउस में है, क्योंकि जैसा होगे वैसा ही लोग आपको आपके साथ संबंध रखेंगे। अगर सेकेंड हाउस में आता होगा Uttara Phalguni नक्षत्र, तो मैंने देखा है कि कुछ लोग ब्रोकरशिप का बहुत अच्छा काम करते हैं। अब वो ब्रोकरशिप किस विषय में करेंगे? जमीन के विषय में करेंगे, तो उसका जो सब लॉर्ड, उसके आगे का जो लॉर्ड है वो जुपिटर होगा, तो हो सकता है जमीनों में कर रहे होंगे। अगर बुध होगा तो हो सकता है किसी का माल किसी को दे रहे होंगे, और वो भी एजुकेशन, वो भी स्टेशनरी, वो भी ऐसी चीजें जो बुध से रिलेट करती। डेकोरेटिव पीसेस भी बुध से रिलेट करते हैं। वीनस महंगे आर्टिकल्स है ना, लग्जेरियस ब्रांड्स के आर्टिकल, उस पर कहीं ना कहीं ब्रोकरशिप का काम कर रहा होगा। फिर वैसे ही मंगल है तो लोहा, लोहा भी कह लीजिए, पावर के टूल्स कह लीजिए, कटिंग टूल्स कह लीजिए, उससे रिलेटेड कुछ कर रहा होगा। शनि है तो फिर हम लोहा बोल सकते हैं, पर कटिंग टूल्स हो गए या मशीनरी हो गई, ये सारा कुछ मंगल में आता है जो चर्न करता है, जो मतलब ठोक के उसको बराबर करता है। तो इस तरीके से हम निकालते हैं। जो मैं कहने की कोशिश कर रहा हूं कि आप एस्ट्रोलॉजी को थोड़ा-थोड़ा सीख रहे हो ना, तो इसको भी सीखने की कोशिश करो कि ये किसको फायदा पहुंचाएगा। इनडायरेक्टली डायरेक्टली अगर हम इस पद को ठीक करते हैं तो फायदा किस रूप में होगा। मैं इस विषय को भी और एक्सपांड करते हुए लेके जाना चाह रहा हूं। हर एक जो देवता है, यकीन माने उसका कोई ना कोई नक्षत्र है, पर क्योंकि हमें 27 ही नक्षत्र जानकारी में है जो हमारे ऋषि ऋषि मुनियों ने बनाए हैं, तो जो 27 नक्षत्र हैं वो तो मुझे लगता है कि बहुत जल्दी अपन लोग इस चैनल में क्लियर कर चुके रहेंगे। और हो सकता है क्योंकि 48 कॉन्सुलेशंस बोले गए हैं, 48 कॉन्सुलेशन अगर आप ग्रीक्स को या जो स्पेनिश हैं या जो ये लोग चाइनीज हैं, ये लोग 48 कॉन्सुलेशंस बोलते हैं। देखा जाएगा तो इसमें भी जो इंफॉर्मेशन शेयर करने योग्य है वो है कि चार चतुर्मुखी ब्रह्मा है और 44 जो हमारे देवता है ना, वही 44 कॉन्सुलेशन है। पर पूरा डेटा आगे आने वाले समय में मैं देने की कोशिश करूंगा। Uttara Phalguni नक्षत्र में चाहें या माने आर्यमा के पद में अगर चाहें, आपका इस विषय से भी रिलेटेड कोई काम है, ब्रोकरशिप का काम है, जमीनों में आप कोई डील करते हो, तो नीला रंग का एक मैट बिछा लीजिए। अगर खुद की जमीन भी बेचना चाहते हो और कोई बायर नहीं मिल रहा तो भी आर्यमा ब्रोकर हाथ नहीं डालता उस प्रॉपर्टी में जिसका आर्यमा खराब होता है, तो भी आर्यमा मजबूत हो जाएगा। Uttara Phalguni नक्षत्र लोगों के साथ मिलके किसी कार्य को करना, लोगों के साथ मिलके किसी कार्य को करना तो भी मजबूत हो जाएगा। करके देखिए। इसके अलावा अगर ऐसा लगता है कि कमर्शियल प्लेस है, वहां मैट्स को बिछाया नहीं जा सकता, तो हमारे पास ये देवता आते हैं। तो आप ये देवता भी, जिसमें मुझे जो लगता है कि आर्यमा का ही देवता हम डाल सकते हैं। 900 स्क्वायर फीट के आसपास का प्लॉट होगा या 1000 स्क्वायर फीट के आसपास का प्लॉट या घर या दुकान कुछ भी आपका है, तो लगभग अपन एक सेट जो तीन पीसेस का आता है वो डालते हैं और 900 से थोड़ा और ऊपर चले जाता है 1800 तक दो पीसेस का, 2400 2800 होगा तो तीन सेट हम डालते हैं जो इसमें 9 पीसेस होते हैं। हमारे यहाँ से प्रॉपरली आपके ऑटोकैड के नक्शे पे ये रेमेडीज मार्क होके आ जाएगी। कोई भी रेमेडी लेते हैं तो आप अपने अवचेतन मन की सुने, करके देखिए, हो सकता है अच्छे रिजल्ट्स आए। सबको तो आते हैं, आपको भी अच्छे आए, क्योंकि इससे कहीं ना कहीं कनेक्शन और भी चवालीस शक्तियों का रहता है। तो ये जो शक्ति है ये मिलाफत की शक्ति है, मिलान की शक्ति है। जब हम किसी प्रोसेस में मिक्सिंग करते हैं, मिक्सिंग करने का क्या मतलब है कि जैसे आप कोई मिठाई बना रहे हैं तो जिसमें दूध और खोआ ऐसा मिक्स करके, या माने नमक में कोई पानी को मिक्स करके अगर आप कुछ भी बना रहे हैं, तो ये मिक्स करने में सबसे अच्छा देवता होता है। ये मेल जोल कराता है, ये मिक्सिंग कराता है, लोगों के साथ जेलिंग कराता है। तो इसके मल्टीपल और भी चीजें हैं जितना इस वीडियो में मैं समझा पाया। अगर पसंद आया हो तो Vastu guruji को जो आप प्यार दे रहे हैं उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर पसंद आया हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ मैं चाहता हूं कि इन वीडियोस को आप अपने फेसबुक प्रोफाइल में भी शेयर करें। धन्यवाद।